Good afternoon friends, मैं Ved Shukla आपका एजुकेटर, गाइड, मेंटर हाजिर हूं एक बार आपके साथ फिर से इंडिया के लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म अनअकैडमी पर। जैसा कि हम हर क्लास की शुरुआत में चंद बातें अनअकैडमी प्लेटफॉर्म से रिलेटेड करते हैं, यानी वो प्लेटफॉर्म जिस पर आप अपने सपनों के सफर में और हम उसमें आपके मार्गदर्शक के तौर पर एक दूसरे के साथ जुड़े हैं। तो आज की क्लास भी यहीं से शुरू होगी। कुछ बातें अनअकैडमी प्लेटफॉर्म से रिलेटेड, उसकी खूबियों से रिलेटेड, उपलब्ध कोर्सेज, बैचेस, टेस्ट सीरीज और जो है सहूलियत और सुविधाओं से रिलेटेड। फिर हम अपने विषय और विषय से जुड़े टॉपिक की तरफ चलेंगे। Unacademy crack UPPSC and UPSSC with India's largest learning platform. Get plus subscription and access unlimited live and recorded courses from India's best educator. Subscribe now. About me, it's me, Ved Shukla, delivering my lecture according to requirement, conceptually exam oriented through strategic analysis. I will help students achieve their goals. इस वक्त अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर न्यू अनाउंसमेंट की गई है। ये लिमिटेड टाइम के लिए की गई अनाउंसमेंट है। इसके तहत आप यूपीपीएससी और यूपीएसएसएससी के लिहाज से अपनी प्रिपरेशन को आगे बढ़ाने के लिए 12 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन लेने की स्थिति में 2 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट पा सकते हैं। और वहीं आप अगर 2 ईयर का सब्सक्रिप्शन ले रहे हैं तो आपको 3 मंथ्स का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। So don't miss this golden opportunity. Boost your UPPSC and UPSSC preparation with these amazing offers. Platform पर फतेह यूपीपीएससी स्कॉलरशिप टेस्ट भी ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। ये स्कॉलरशिप टेस्ट प्रत्येक रविवार को आयोजित होता है। टेस्ट की टाइमिंग है सुबह 11 बजे। इस टेस्ट के तहत जिसकी पहली रैंक होती है उसको 100% स्कॉलरशिप दी जाती है 1 ईयर प्लस फ्री सब्सक्रिप्शन के लिहाज से, और जिसकी सेकंड से थर्ड रैंक होगी वो 50% स्कॉलरशिप पा सकेगा 6 मंथ प्लस सब्सक्रिप्शन पर। फोर्थ से 25th rank के होल्डर को 25% स्कॉलरशिप दी जाती है 6 मंथ्स के प्लस सब्सक्रिप्शन पर। टेस्ट पैटर्न की बात करें तो टेस्ट में जीएस के 150 मल्टीपल चॉइस प्रश्न होते हैं और सभी प्रश्नों के अंक समान होते हैं। मीडियम इंग्लिश और हिंदी दोनों ही है। मैक्सिमम मार्क्स 200 का, ड्यूरेशन ऑफ पेपर 2 आवर्स का होगा। हर गलत उत्तर के लिए 1/3 की माइनस मार्किंग का प्रावधान भी किया गया है। याद रखें, learners with active subscription are not eligible for scholarship, यानी वो जो ऑलरेडी अनअकैडमी प्लेटफॉर्म से जुड़ करके अपनी तैयारी को आगे बढ़ा रहे हैं वो इस स्कॉलरशिप के लिए एबल नहीं होंगे। UPPSC and UPSSC गुरु नेतृत्व स्कॉलरशिप टेस्ट भी ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। ये फ्री टेस्ट उत्तर प्रदेश के टॉप एजुकेटर्स द्वारा ऑर्गेनाइज हो रहा है। टेस्ट की टाइमिंग है रात 8 बजे और उसके ठीक आधे घंटे बाद यानी 8:30 बजे टेस्ट का डिस्कशन भी किया जाता है। लेकिन याद रहे, अगर बात मंगलवार की करें तो ये टेस्ट ऑर्गेनाइज किया जाएगा 7:30 बजे और इसका डिस्कशन ठीक आधे घंटे बाद 8 बजे होगा मंगलवार के लिहाज से। बात करें अगर टेस्ट के किसके किसके गाइडेंस में ऑर्गेनाइज हो रहा है तो मंडे को economy test by Mukesh sir, Tuesday geography by Nawazi sir, Wednesday current affair by Dhananjay sir, Thursday polity by Gaurav Shukla sir, Friday Hindi by Amarnath sir. आइए प्लस फीचर्स की कुछ खूबियों के बारे में जानकारी हासिल करें। वैसे तो अनगिनत खूबियों से युक्त है ये प्लस फीचर्स, लेकिन चंद खूबियां जो हम सरसरी नजर से देख सकते हैं, टॉप एंगल से हमें नजर आती है, उनकी चर्चा करेंगे।
Learn live from the comfort of your home, यानी प्लस फीचर से जुड़ने की स्थिति में आप अपनी कंफर्ट जोन में रह करके आप अपने मन पसंदीदा शिक्षक से, इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से अपने घर में रह करके पढ़ाई कर सकते हैं। Unlimited access to all courses, subscription लेने की स्थिति में आपकी पहुंच अनलिमिटेड लाइव और रिकॉर्डेड कोर्सेज तक हो जाती है। Top educators of India on one platform, India की बेहतरीन फैकल्टी, टॉप एजुकेटर्स एक साथ एक बैनर के तले अनअकैडमी प्लेटफॉर्म के पर आपको उपलब्ध है। स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में कंप्लीट सिलेबस आपका कवर कराया जाता है, यानी टुकड़े टुकड़े में बिखरी बिखरी तैयारी नहीं, जो कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की सबसे बड़ी खामी है। हम उससे उभर कर उससे कहीं आगे जाकर के कंप्लीट फॉर्म स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में आपको सिलेबस अवेल कराते हैं, यानी सिलेबस को यूनिट वाइज डिवाइड करना, एक यूनिट हर यूनिट के टॉपिक डिसाइड करना, एक एक टॉपिक से related previous 15 year paper analysis कराना, संभावित प्रश्नों पर भी बात करना और फिर इस तरीके से उस टॉपिक की डिटेलिंग करते हुए आगे बढ़ना, ये सब होता है प्लस फीचर्स पर। कंप्लीट एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं आप, जिस भी एग्जाम की तैयारी के लिए जुड़ रहे हैं उसमें from top beginning to top की यात्रा आप यहाँ तय कर सकते हैं। मसलन प्री मेंस इंटरव्यू तक का मुकम्मल सिलसिला आप यहाँ कंप्लीट कर सकते हैं। रेगुलर डाउट क्लियरिंग सेशंस भी अटेंड कराए जाते हैं, यानी अगर पढ़ने पढ़ाने के दौरान किसी विषय विशेष या विषय से जुड़े किसी टॉपिक को लेकर के किसी तरह की शंका हो तो शंका को छोड़कर हम आगे नहीं बढ़ते, बल्कि डाउट क्लियरिंग सेशंस के जरिए आपको ये अवसर देते हैं कि आप अपनी शंकाओं का समाधान पा सकें। लाइव टेस्ट सीरीज ऑर्गेनाइज कराई जाती है, जिसके जरिए आप ये जान सकते हैं कि आप अपने कॉम्पिटेटिव एग्जाम में कहाँ ठहरते हैं, किस दिशा में आपकी तैयारी जा रही है, अन्य प्रतियोगियों की अपेक्षा आपकी स्थिति क्या है। न सिर्फ इतना बल्कि time management, silly silly mistakes जो आप जो है अचानक एग्जाम फेस करने के कारण करते हैं, उन सब कमियों से बच सकते हैं और अपनी तैयारी को तराश तराश के आगे बढ़ा सकते हैं। स्टडी मटेरियल PDF format में उपलब्ध कराया जाता है। Complete study material, answer writing sessions भी ऑर्गेनाइज किए जाते हैं। ये आंसर राइटिंग सेशंस मेंस के लिहाज से होते हैं, क्योंकि हमारा मानना है कि फाइनल सिलेक्शन ही सिलेक्शन है और फाइनल सिलेक्शन आंसर राइटिंग के बगैर नहीं हो सकता, ये आप सब जानते हैं। इस वजह से इस पोर्शन पर हम काफी वर्क करते नजर आ रहे हैं। मेंटरशिप और गाइडेंस तो कदम कदम पर प्लस फीचर्स के जरिए आपको उपलब्ध कराई ही जाती है। लक्ष्य UPPSC prelims 2021 plus test series भी ऑर्गेनाइज की जा रही है सुबह 10 बजे। To test your level of preparation for the upcoming exams, ये टेस्ट सीरीज आपके लिए बहुत ही मुफीद साबित होगी। बैच कोर्सेज की अगर बात करें तो UPPSC मेंस ऑप्शनल के नजरिए से पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी, हिंदी और हिस्ट्री को लेकर के फरवरी 2021 से ही बैच स्टार्ट किए जा चुके हैं। आप मेंस ऑप्शनल के सब्जेक्ट को ध्यान में रख करके इन बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। मिशन खाकी शीर्षक से क्रैश कोर्स ऑन यूपीएसआई 2021 भी लॉन्च किया गया है। दरअसल 2021 में यूपीएसआई में बम्पर वैकेंसी को देखते हुए ये क्रैश कोर्स प्लान किया गया है, जो 5 जून से स्टार्ट हुआ है और अभी भी देर नहीं हुई। अगर आपने ये क्रैश कोर्स ज्वाइन नहीं किया तो समय रहते इसको ज्वाइन करें और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाएं। प्रगति शीर्षक से complete course for uppcs RO ARO prelims 2021 भी जून 7 से लॉन्च किया गया है। दरअसल सहायक समीक्षा अधिकारी और समीक्षा अधिकारी के नजरिए से प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए ये बैच लॉन्च किया गया है। अगर आपने भी इरादा बनाया है समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी के तौर पर अपना एक स्थान सुरक्षित करने का, तो आपके लिए ये बैच बहुत ही जो है कारगर सिद्ध होगा।
लक्ष्य UPPSC 2021, जी हाँ, अगर आपका भी लक्ष्य UPPSC 2022 में अपने लिए एक सम्मानजनक सीट सुरक्षित करने का है तो एक साल का प्री कम मेंस का ये बैच आपके लिए हर कदम पर जो है मददगार साबित होने वाला है, जो 9 जून से स्टार्ट किया जा चुका है। तो आप इसे ज्वाइन करके अपनी मुकम्मल प्री और मेंस की तैयारी को आगे बढ़ा सकते हैं। सारथी शीर्षक से UPPSC prelims 2021 batch course भी स्टार्ट किया जा रहा है 9 जून से ही। ये बैच प्रीलिम्स को डेडिकेटेड है क्योंकि आप जानते हैं कि इस बार लगभग 7.5 लाख आवेदन पड़ रहे हैं और ऐसी स्थिति में एग्जाम काफी टफ होने वाला है, काफी नेक टू नेक फाइट का सामना करना पड़ेगा और इस बैच के जरिए आप जो है स्ट्रेटजी के तहत अपनी तैयारी को आगे बढ़ा करके अपने आप को औरों से बेहतर साबित कर सकते हैं। UPPSC upper subordinate, lower PCS, RO ARO के अलावा UPSI, UPSSSC, PET, Lekhpal, PO, optional courses, one subscription for all exam. एक सब्सक्रिप्शन की स्थिति में आपकी पहुंच इन सभी एग्जाम्स तक हो सकती है। So please subscribe now. Discount on subscription will be 10%। आखिर में हम आते हैं सब्सक्रिप्शन लेने की स्थिति में प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध आपके लिए एक विशेष छूट और रियायत की बात करते हैं। ये विशेष छूट आप मेरे रेफरल कोड को यूज करके हासिल कर सकते हैं। My referral code is VEDS10। जी हाँ, VEDS10 referral code को यूज करने की स्थिति में किसी भी तरह की सब्सक्रिप्शन फी पर आपको 10% डिस्काउंट प्लेटफॉर्म के द्वारा दिया जा रहा है। मसलन अगर एक मंथ की फीस 1400 है तो आफ्टर 10% डिस्काउंट ये 1260 हो जाएगी। इसी तरीके से वो फीस जो एक साल की 7000 है, ये 10% छूट के बाद 6300, 2 साल की फीस 8400 है, वो 10% छूट के बाद 7560 हो जाएगी। So please use my referral code and get discount. Combo subscription, आप सभी लर्नर्स के लिए अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर इस वक्त एक मेगा कॉम्बो ऑफर उपलब्ध है जो 4 कैटेगरीज के टॉप एजुकेटर के साथ आपको तैयारी का अवसर देता है, चाहे वो MPPSC और व्यापम हो, RPSC हो, UPPSC और UPSSSC हो या फिर BPSC ही क्यों ना हो। सो अनलॉक कीजिए अनलिमिटेड बैचेस, टेस्ट सीरीज और अन्य वैल्यूएबल ऑफर्स के लिए अनअकैडमी को। ये थी आपके अनअकैडमी प्लेटफॉर्म से जुड़ी चंद बातें जिसमें आपने उपलब्ध बैचेस, चलाई जा रही टेस्ट सीरीज और सहूलियत और सुविधाओं के बारे में जानकारी हासिल की। मैं उम्मीद करता हूं कि आपने अभी तक जो है अगर अनअकैडमी प्लेटफॉर्म को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज इसे जल्द से जल्द लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए और अपने सपनों का सफर जो है अनअकैडमी प्लेटफॉर्म से जोड़िए और उन हजारों सफल छात्रों की कतार में खड़े होइए जिन्होंने प्लेटफॉर्म से जुड़कर अपनी मंजिल को प्राप्त किया। Thank you so much. आइए शुरू करते हैं अपना विषय। आज की class Indian constitution and polity से रिलेटेड है, भारतीय संविधान एवं राज व्यवस्था। जी हाँ, भारतीय संविधान एवं राज व्यवस्था। देखिए, सिलेबस इस बात को स्पष्ट करता नजर आ रहा है कि पढ़ना तो हमें इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, लेकिन आंख बंद करके कंप्लीट सिलेबस कॉन्स्टिट्यूशन की स्टडी की तरफ हम नहीं बढ़ जाएंगे। हम संविधान को पढ़ने पढ़ाने के क्रम में अपनी नजरों पर राज व्यवस्था का चश्मा लगाकर रखेंगे और संविधान को उस नजरिए से पढ़ेंगे जो हमें शासन व्यवस्था को समझने में ज्यादा जो है कैपेबल बनाए, और प्रश्नों की संभावना भी यहीं से अधिकांश होती है। ऐसा नहीं कि भाग 1 से लेकर भाग 22 तक सभी भाग हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, ऐसा भी नहीं कि सारे आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट है। हमें शासन व्यवस्था की समझ विकसित करने के लिए भारतीय संविधान को राज व्यवस्था की दृष्टि से पढ़ना है।
याद रखें, हमने सबसे पहले तो इस क्लास के शुरुआत में ही सिलेबस डिस्कशन किया था, यानी सबसे महत्वपूर्ण काम अपनी तैयारी का। हमने सिलेबस डिस्कशन में कंप्लीट इस सब्जेक्ट को 5 यूनिट में बांट लिया है और एक एक यूनिट के टॉपिक भी डिसाइड कर लिए हैं। प्रीवियस ईयर पेपर एनालिसिस की बदौलत लगभग 10 प्रीवियस ईयर पेपर एनालिसिस भी हमने किया और जिसके जरिए हम ये जान सके कि एग्जाम किस पैटर्न पर जा रहा है, नेचर ऑफ क्वेश्चन कैसे बदल रहे हैं, क्वेश्चन का ट्रेंड कैसे बदल रहा है, वो कौन सा पोर्शन है जहां पर इस समय एग्जामिनर ज्यादा फोकस कर रहे हैं और ज्यादा प्रश्न जहां से आ रहे हैं। ये सब जानने समझने के दौरान, सिलेबस डिस्कशन के दौरान हम इस नतीजे पर पहुंचे कि सिलसिलेवार अध्ययन के साथ साथ हमें जो है जरूरी और गैर जरूरी का फर्क करते हुए आगे बढ़ना है, ताकि सिलेक्टेड अप्रोच के साथ समय रहते हम अपनी मंजिल तक पहुंच सकें। तमाम टॉपिक हमने डिस्कस किए हैं और इसी सिलसिले में जो आज का टॉपिक है ये है भारत का महान्यायवादी और महाधिवक्ता। जी हाँ, attorney general of India and solicitor general of India, ये आज का हमारा टॉपिक होगा। एग्जाम की दृष्टि से देखें तो इस टॉपिक से कुछ लिमिटेड जो है दायरे में रह करके प्रश्न बनते रहे और आगे भी बनते रहेंगे। हम ये टॉपिक शुरू करें और देखें कि किस तरीके से भारत का महान्यायवादी वर्क करता है, उसकी नियुक्ति के तरीके क्या हैं, क्या योग्यताएं होती हैं, किन योग्यताओं को ध्यान में रख करके किसी को भारत का महान्यायवादी नियुक्त किया जा सकता है, नियुक्ति के बाद उसके कार्य कौन से हैं, उन कार्यों का निर्धारण कौन करता है, क्या संविधान इस संदर्भ में निर्देश देता है या फिर विधि बनाकर सरकार द्वारा कदम उठाए जाते हैं। ऐसे तमाम सवालों के जवाब इस टॉपिक को पढ़ते वक्त हम तलाशेंगे। आइए शुरू करें। सबसे पहला सवाल किसी भी टॉपिक को उठाने के बाद जो हमारे जहन में बनता है कि भाई है क्या ये, पढ़ना क्या है हमें इस टॉपिक के तहत, हमारे पढ़ने पढ़ाने का तरीका क्या होगा, किस दिशा में कौन सी जानकारी हासिल करनी होगी। तो जब हम attorney general of India को पढ़ने जा रहे हैं, यानी भारत के महान्यायवादी को पढ़ने जा रहे हैं, तो पहला सवाल जो आपके सामने खड़ा है वो है कि भारत के attorney general कौन होते हैं। क्या कोई भी भारत का attorney general हो सकता है? और अगर ऐसा नहीं है तो वो कौन है, कौन सी योग्यताएं धारित करनी होंगी भारत के महान्यायवादी होने के लिए। जी हाँ, कौन? भारत का महान्यायवादी होने के लिए। आइए शुरू करें। देखिए, भारत सरकार के प्रमुख कानूनी सलाहकार के रूप में attorney general of India यानी एजी की नियुक्ति होती है। केंद्रीय कैबिनेट की सलाह पर राष्ट्रपति इनकी नियुक्ति करते हैं और भारतीय संविधान के आर्टिकल 76(1) में attorney general के पद का प्रावधान किया गया है। ठीक है, तो दो बातें हमने स्पष्ट तौर पर जानी। एक तो हमने जानी कि भारत का महान्यायवादी क्या है, कानूनी सलाहकार। क्या होगा? कानूनी सलाहकार। ठीक है, किसका? साहब भारत सरकार का, भारत सरकार का। तो आप अगर कहें कानूनी सलाहकार या फिर चूंकि ये भारत का महान्यायवादी है तो इसे भारत सरकार का सर्वप्रथम विधि अधिकारी भी आप कह सकते हैं, सर्वप्रथम विधि अधिकारी भी कह सकते हैं।
और इस विधि अधिकारी की नियुक्ति कौन करता है? नियुक्ति होती है राष्ट्रपति के द्वारा। ठीक है, राष्ट्रपति के द्वारा। तो क्या राष्ट्रपति भारत सरकार के सर्वप्रथम विधि अधिकारी यानी भारत के महान्यायवादी या attorney general of India की नियुक्ति अपने मन से करता है, अपने विवेक के आधार पर, अपने विवेकाधिकारों का इस्तेमाल करते हुए जिसे चाहे बना सकता है? नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। राष्ट्रपति करता जरूर है नियुक्ति भारत के महान्यायवादी की, लेकिन ये करता है केंद्रीय कैबिनेट की सलाह पर, केंद्रीय कैबिनेट की सलाह पर, राइट। तो हमने जाना कि भारत का महान्यायाधीश भारत सरकार का सर्वप्रथम विधि अधिकारी है, कानूनी सलाहकार है, जिसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अनुच्छेद 76(1) में इसके पद का प्रावधान किया गया, जिसमें कहा गया है कि भारत का एक महान्यायवादी होगा जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति जो है करेगा। ठीक है, कि कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। देखिए, attorney general यानी भारत के महान्यायवादी का कार्यकाल 3 साल होता है, 3 इयर्स का। के के वेणुगोपालन भारत के 15वें attorney general हैं और उन्हें पिछले साल एक्सटेंशन दिया गया, यानी उनके कार्यकाल के पूरा हो जाने के बावजूद उनकी उपयोगिता और उनकी महत्ता को ध्यान में रखते हुए उनके कार्यावधि में वृद्धि की गई, जिसे कहते हैं एक्सटेंशन। तो वो एक साल के एक्सटेंशन पर वर्तमान समय में 15वें महान्यायवादी के तौर पर जो है काम कर रहे हैं। ठीक है, तो हमने ये जाना कि महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी, केंद्रीय कैबिनेट की सलाह पर किया जाएगा, लेकिन किसे बनाया जाएगा भारत का महान्यायवादी, ये जानना आवश्यक है। आइए देखें किसे बनाया जाएगा। देखिए, भारत का attorney general बनने के लिए वही योग्यताएं चाहिए जो सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के लिए जरूरी होती है, यानी महान्यायवादी के लिए आवश्यक है कि वह उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने की योग्यता रखता हो, नियुक्त होने की योग्यता रखता हो। हम आएंगे इस पर भी कि आखिर उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए कौन कौन सी योग्यताएं होनी चाहिए। दरअसल जब ये बात स्पष्ट कर दी गई कि महान्यायवादी वही हो सकता है जो उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने की योग्यता रखता हो, तो अब दो सवाल एक ही बात से जुड़ गए कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश नियुक्त होने की योग्यताएं कौन सी है। वैसे तो डिटेल में जानकारी सुप्रीम कोर्ट पढ़ने के दौरान हमें होगी, लेकिन यहाँ चूंकि महान्यायवादी के संदर्भ में भी जानना आवश्यक, इसलिए देखिए सबसे पहले तो महान्यायवादी के लिए आवश्यक है कि वह लगातार, इस शब्द को गौर से देखें, ये आवश्यक हो जाता है क्योंकि संविधान में स्पष्ट मेंशन किया गया कि वह लगातार किसी एक उच्च न्यायालय, किसी एक उच्च न्यायालय या एकाधिक उच्च न्यायालय यानी एक से अधिक उच्च न्यायालय में 5 वर्ष तक न्यायाधीश के पद पर कार्य कर चुका हो। ये पहली शर्त है। और अगर ये इसके साथ ही कहा गया है अगर ऐसा नहीं है तो लगातार कंटिन्यूअस 10 साल तक किसी एक उच्च न्यायालय या एक से अधिक उच्च न्यायालय में अधिवक्ता के रूप में काम कर चुका हो। किसके रूप में? अधिवक्ता के रूप में, न्यायवादी के रूप में, ठीक है। और साथ ही एक बात और कही गई है कि अगर ऐसा नहीं है तो राष्ट्रपति की दृष्टि में उच्च कोटि का विधिवेत्ता हो। विधिवेत्ता मतलब विधि का जानकार, उच्च कोटि का विधि वेत्ता हो। वेत्ता जो है ना, ये विधि धातु से बना है और विधि धातु का मतलब ही होता है जानना। तो विधि का जानकार हो राष्ट्रपति की दृष्टि में, या 10 साल तक लगातार अधिवक्ता के रूप में किसी एक उच्च न्यायालय या एक से अधिक उच्च न्यायालय में काम कर चुका हो, या लगातार 5 वर्ष तक न्यायाधीश के पद पर रहा हो, तो ऐसा व्यक्ति भारत में उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त हो सकता है और ऐसा व्यक्ति भारत का महान्यायवादी भी नियुक्त हो सकता है। ठीक है, तो आइए देख लीजिए, इसी बात को हम एक बार देखें यहाँ जरा कि भारत का attorney general बनने के लिए वही योग्यताएं चाहिए जो सुप्रीम कोर्ट का जज बनने के लिए, हम ये जान चुके हैं। अर्थात वे किसी हाई कोर्ट में 5 साल तक जज रहे हो, 10 साल तक वकालत की हो, या राष्ट्रपति की दृष्टि में उच्च कोर्ट के जो है दिग्गज न्यायवादी हो। ठीक है, भारत का attorney general बनने के लिए भारतीय नागरिक होना भी अनिवार्य है। याद रखें, इन तीनों बातों के साथ साथ ये बात भी स्पष्ट तौर पर कही गई है कि उसका भारत का नागरिक होना आवश्यक है। यहाँ जन्म से नागरिक होने की बाध्यता नहीं है, बाय रजिस्ट्रेशन, बाय नेचुरलाइजेशन, किसी भी तरीके से उसने अगर जो है भारत की नागरिकता ग्रहण की है और नागरिक है तो महान्यायवादी बनने के योग्य हो जाता है। तो दो बातें आप जान चुके हैं। आपने सर्वप्रथम तो ये जाना कि कौन हो सकता है भारत का महान्यायवादी, कौन होता है, क्या काम करता है। तो भारत सरकार का सर्वप्रथम विधि अधिकारी है, यानी कानूनी सलाहकार है, वो जो है वही हो सकता है जो उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने की योग्यता रखता हो। उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा केंद्रीय मंत्रिमंडल के सलाह पर की जाती है और भारतीय संविधान के आर्टिकल नंबर 76(1) में इसके पद का प्रावधान किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या है attorney general का काम, ये अगला सवाल है हमारे सामने। देखिए, मुख्य रूप से attorney general भारत सरकार को कानूनी मसलों पर सलाह देते हैं। सलाहकार हैं तो सलाह देंगे ही, मगर इसके लिए उस मामले का बेहद अहम होना जरूरी है। ऐसा नहीं कि किसी भी विषय पर, ठीक है, अत्यंत महत्वपूर्ण सार्वजनिक महत्व के मामलों पर जो है महान्यायवादी भारत सरकार को कानूनी विषयों पर सलाह देगा। सुप्रीम कोर्ट में भारत सरकार से जुड़े सभी मसलों में attorney general ही सरकार का पक्ष रखते हैं। तो उच्चतम न्यायालय में भारत सरकार का पक्ष कौन रखेगा? भारत का महान्यायवादी रखेगा। ठीक है, और साथ ही वो भारत सरकार को सभी महत्वपूर्ण वित्त संबंधी मसलों पर मशविरा भी देगा। वह राष्ट्रपति से मिले अन्य न्यायिक काम भी कर सकते हैं। देखिए, संविधान ने स्पष्ट कहा है कि महान्यायवादी राष्ट्रपति द्वारा समय समय पर निर्देशित अन्य विधिक स्वरूप के कर्तव्यों का पालन भी करेगा। ठीक, तो जब महान्यायवादी के कार्यों का निर्धारण किया जा रहा था तो बताए गए कार्यों के अलावा ये बात स्पष्टता मेंशन की गई है कि राष्ट्रपति द्वारा निर्देशित अन्य विधिक स्वरूप के, है ना, ऐसा नहीं कि कोई भी काम आप उसको सौंप दो, क्योंकि वो महान्यायवादी है, विधि संबंधी विषयों का जानकार है, इसलिए उसके जो काम होंगे वो विधिक स्वरूप के ही होंगे, यानी कोई भी न्यायिक काम जो राष्ट्रपति उसे निर्देशित करे उसको भी निभाना उसकी जिम्मेदारी हो जाएगी। देखिए, attorney general को मिला एक प्रमुख अधिकार यह है कि वे संसद की कार्यवाही में हिस्सा ले सकते हैं, हालांकि वोटिंग का अधिकार उन्हें नहीं है। ठीक है, तो देखिए, दरअसल भारत के महान्यायवादी को भारत सरकार की गतिविधियों की जानकारी होनी चाहिए और गतिविधियों का अधिकांश गतिविधियों का संपादन वो संसद की कार्यवाहियों में हो रहा है। ऐसी स्थिति में उन विषयों पर जो है महान्यायवादी की नजर हो, जिससे कि वो उनका उचित इस्तेमाल करके जो है सलाह देने में और सभी गतिविधियों से अवगत होने के बाद किसी समस्या के समाधान में अपनी भूमिका तय कर सके। इसके लिए आवश्यक है कि उसे संसद की कार्यवाहियों में भागीदारी लेने का मौका होना चाहिए, तो वो कार्यवाहियों में हिस्सा ले सकता है, लेकिन उसे मतदान का अधिकार नहीं दिया गया। और ऐसा ही ना करने के पीछे मकसद ये है क्योंकि ये सदस्य नहीं है, इसलिए इसे मतदान का अधिकार नहीं दिया गया। ठीक है, वह भारत के किसी भी न्यायालय के सामने पेश हो सकता है, मगर सरकार के खिलाफ नहीं। वो भारत के राज्य क्षेत्र में आने वाले किसी भी न्यायालय में सुनवाई का अधिकार भी रखता है। इस बात को स्पष्टता जाने, क्योंकि भारत सरकार का मसला भारत सरकार के राज्य क्षेत्र में कहीं भी उठ सकता है और ऐसे में भारत सरकार का पक्ष रखने के लिए उसे न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार है। लेकिन याद रखें कि सरकार के खिलाफ नहीं, बल्कि सरकार के समर्थन में, सरकार के पक्ष में वो अपनी गतिविधियों का संपादन करेगा। तो आपने क्या जाना? आपने जाना कि महान्यायवादी राष्ट्रपति द्वारा निर्देशित अन्य विधिक स्वरूप के कर्तव्यों का पालन भी करेगा संसद की कार्यवाहियों में भागीदारी भी दर्ज कराएगा, प्रश्न भी पूछ सकता है, है ना, अपना विचार अभिव्यक्त कर सकता है, लेकिन मतदान करने का अधिकार नहीं है क्योंकि वो सदस्य नहीं है। इसके अलावा वह भारत राज्य क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले सभी न्यायालयों में भारत सरकार के पक्ष में जो है अपना सुनवाई का अधिकार भी रखता है। ठीक है, तो ये था भारत का महान्यायवादी। और अब चलेंगे हम भारत के सॉलिसिटर जनरल की तरफ, यानी सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया। दोनों को साथ पढ़ने का मकसद ये है कि दोनों की जो है भूमिका एक दूसरे से जुड़ी हुई है। दरअसल सॉलिसिटर जनरल महान्यायवादी को उसके कार्यों में मदद पहुंचाने का काम कर रहा है, इसलिए दोनों का एक साथ अध्ययन करना आवश्यक हो जाता है। न सिर्फ इतना बल्कि additional solicitor general of India का प्रावधान भी है और 4 additional solicitor general of India हैं। ऐसी स्थिति में हम उनको भी देखेंगे। भारत के महान्यायवादी की मदद के लिए solicitor general of India, solicitor general of India की मदद के लिए additional solicitor general of India का प्रावधान किया गया, इसलिए इन सब के बारे में जानकारी हमें हासिल करनी होगी। लेकिन इससे पहले कि हम भारत के सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया की तरफ बढ़ें, कुछ बातें आवश्यक है, जरा उसको देखिए। मैं एक बार कंक्लूड कर दूं आपको। महान्यायवादी, देखिए हमने जाना वो सारी आवश्यक बातें जो महान्यायवादी से रिलेटेड हमें जाननी है, एग्जाम की दृष्टि से जहां से प्रश्न बन सकते हैं। रही सही बातें टॉपिक कंप्लीट होने के साथ पूरी होंगी। लेकिन आपको मैं कहूं कि अगर सिर्फ एक बात, कॉन्सेप्ट का एक धागा आप संभाल लें, खुद ब खुद फिर उसके बाद महान्यायवादी से आने वाला कोई भी प्रश्न आप गलत नहीं करेंगे, तो कैसा रहेगा? देखिए जरा, जैसे अगर मैं आपको थोड़ी देर के लिए कह दूं कि महान्यायवादी को भारत सरकार का वकील मान लीजिए। क्या कहा मैंने? मैंने कहा महान्यायवादी को भारत सरकार का वकील मान लीजिए, और जैसे ही आप इसे भारत सरकार का वकील मान लेते हैं, कमोबेश ये है भी, तो आपके सारे प्रश्नों का जवाब खुद ब खुद आपको मिल जाता है। समझने का प्रयास करिए। जैसे हम और हमारे परिवार में अगर मान लीजिए किसी कानूनी विषय पर कोई अड़चन हमारे सामने आ खड़ी होती है, तो हम एक वकील को चुनते हैं। अच्छा, उस वकील का चुनाव कौन करता है? हम करते हैं, हमारे परिवार का मुखिया। जाहिर तौर पर परिवार का मुखिया करेगा। तो ऐसे में अगर भारत सरकार अपने वकील का चुनाव करेगी तो कौन करेगा? भारत सरकार का मुखिया। इसीलिए महान्यायवादी की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अगर हमारे परिवार में जो है हम वकील का चुनाव हमारे परिवार का मुखिया कर रहा है, तो हमारे राष्ट्र के लिए भारत सरकार का मुखिया जो है वो भारत के महान्यायवादी का चुनाव करेगा और जाहिर तौर पर राष्ट्रपति द्वारा उसका चुनाव किया जाता है। लेकिन परिवार का मुखिया भी कोई काम करते वक्त जो है मशविरा करता है, कुछ महत्वपूर्ण लोगों से सलाह मशविरे के बाद ही वो किसी नतीजे पर पहुंचता है। इसी तरीके से राष्ट्रपति भी अगर जो है महान्यायवादी की नियुक्ति करेगा तो महान्यायवादी की नियुक्ति में वो मशविरा करेगा और वो केंद्रीय मंत्रिमंडल से परामर्श करके महान्यायवादी की नियुक्ति करता है। दोनों बातों को आप इजिली समझ सकते हैं। अच्छा, आइए दूसरी बात पर आए। जैसे हम अगर अपने लिए किसी वकील का चुनाव करते हैं तो उस वक्त हम ये ख्याल रखते हैं कि भैया जितना हमारी पॉकेट अलाउ करे, जितना हमारा सामर्थ्य हो, उस हिसाब से हम बेस्ट को चुनेंगे, जिससे कि हमारा पक्ष वो भली भांति रख सके, कमजोर ना हो, और हम बेस्ट को चुनते भी हैं। अगर भारत सरकार अपने वकील का चुनाव करेगी तो जाहिर तौर पर वो भी इस बात पर काम करेगी कि बेस्ट का चुनाव किया जाए, उसकी सामर्थ्य ज्यादा है, उसकी रीच ज्यादा है, कार्यों का की प्रकृति अपेक्षाकृत कहीं ज्यादा जटिल है। ऐसे में किसी ऐरे गहरे को नहीं, बल्कि जब वो भारत का महान्यायवादी नियुक्त कर रहे होंगे तो उसे चुनेंगे जो मतलब उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने की योग्यता रखता हो, राइट। तो इस तरीके से महान्यायवादी वही होगा जो उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने की योग्यता रखता हो। दूसरी बात, अच्छा, हमारे परिवार के मुखिया ने मान लीजिए किसी मसले पर किसी वकील को चुन लिया, मसले विशेष पर, है ना, किसी विषय विशेष के लिए चुन लिया, और उस दौरान जब वो विषय चल रहा है हमें किसी अन्य तरीके की कानूनी अड़चन का सामना करना पड़ता है, तो क्या हम उसके लिए पहले तो पहला परामर्श तो उसी से लेंगे और फिर शायद जो है विशेषज्ञता को देखते हुए किसी अन्य का चुनाव करेंगे, लेकिन पहला परामर्श उससे लेंगे, उससे कोई और सलाह मशवरा भी कर सकते हैं। इसीलिए ये प्रावधान किया गया है कि अगर महान्यायवादी भारत सरकार का वकील है तो राष्ट्रपति को इस बात का अधिकार भी है कि वो अन्य विधिक स्वरूप के कर्तव्यों को भी महान्यायवादी को निर्देशित कर सके और उससे ये उम्मीद करे कि वो उनका समाधान भी करे, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, जब महान्यायवादी की नियुक्ति हो गई और महान्यायवादी की नियुक्ति आपने कर ली, ठीक है, तो महान्यायवादी भारत सरकार का पक्ष तो तभी रखेगा जब उसे भारत सरकार की गतिविधियों के बारे में जानकारी होगी। वैसे ही जैसे आपका वकील कहता है भैया सही गलत अपनी जगह, लेकिन हम आपका पक्ष बेहतर तरीके से रख सकें इसके लिए हमें जरूरी है आपकी सारी बातों से भली भांति परिचित होना, हमें उस घटना की कंप्लीट जानकारी दीजिए और सही सही जानकारी दीजिए। और आप उसे बैठकर बता भी देते हैं क्योंकि घटना विशेष है, बैठा कर बताई जा सकती है। लेकिन भारत सरकार की गतिविधियां काफी ब्रॉड हैं, ऐसे में बताना संभव नहीं है बैठा करके किसी को, इसलिए उसे इस बात की इजाजत दे दी गई कि जहां अधिकांश गतिविधियों का संपादन हो रहा है उस संसद में, संसद के सदन में वो कार्यवाहियों में भाग ले और अपनी नजर रखे और सबसे परिचय प्राप्त कर सके। इसलिए महान्यायवादी को इस बात की इजाजत है कि वो संसद के सदन में कार्यवाहियों में भाग ले सकता है और विचार अभिव्यक्त कर सकता है, लेकिन मतदान नहीं करेगा क्योंकि वो सदस्य नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से आप भारत सरकार के वकील और भारत के महान्यायवादी को कंपेयर करके अगर देखें तो स्वाभाविक जानकारी और साधारण समझ के आधार पर इससे बनने वाले सभी प्रश्नों का उत्तर दे सकते हैं। आपके अच्छा, ऐसा भी नहीं है कि आपने किसी एक को चुन लिया, मान लीजिए आपके परिवार के मुखिया ने किसी एक वकील को चुन लिया तो आगे आप विवश है कि आप भी उसी का चुनाव करते रहे, ऐसा तो है नहीं। या फिर किसी को चुन लिया तो कह दिया कि भैया आपको रहना ही रहना है, अब आप हट नहीं सकते, ऐसा भी नहीं। इस तरह महान्यायवादी भी चूंकि सरकार के परामर्श पर अपनी नियुक्ति पा रहा है राष्ट्रपति द्वारा, इसलिए जब सरकार सत्ता में नहीं रहती तो परंपरा ये कहती है कि महान्यायवादी भी त्यागपत्र दे देगा और अगर आवश्यकता समझी गई तो उसे जो है कंटिन्यू भी किया जा सकता है, लेकिन परंपरा अनुसार वो सरकार के सत्ता में न रहने पर अपना त्यागपत्र दे देता है। तो ये था भारत का महान्यायवादी और उससे बनने वाले प्रश्नों का जवाब साधारण समझ पर देने का प्रयास करना। आइए देखें भारत का सॉलिसिटर जनरल, ठीक है, तो कौन होता है सॉलिसिटर जनरल? ठीक वैसे ही जैसे शुरुआत महान्यायवादी की हुई थी, हम इसके बारे में भी देखते हैं और कुछ बेसिक बेसिक इंफॉर्मेशन हासिल करते हैं। देखिए, सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया दरअसल attorney general के मातहत होते हैं, यानी उनके अधीनस्थ होते हैं, यानी एक तरह से वे देश के दूसरे सबसे बड़े कानूनी अधिकारी हैं। तो सर्वप्रथम विधि अधिकारी आपने जाना भारत का महान्यायवादी।
सर्वप्रथम विधि अधिकारी कौन है भाई? यह है भारत का महान्यायवादी, attorney general of India. ठीक है, और दूसरे सबसे बड़े विधि अधिकारी, दूसरे सबसे बड़े विधि अधिकारी ये है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया। ठीक है, ये न्यायिक मामलों में attorney general की मदद करते हैं। मैंने कहा कि उनके कार्यों में जो है सहायता देने के लिए इनकी नियुक्ति की जाती है। और साथ ही आप ये भी जान लें कि सॉलिसिटर जनरल की मदद के लिए 4 एडिशनल सॉलिसिटर जनरल भी होते हैं। वर्तमान में तुषार मेहता भारत के सॉलिसिटर जनरल हैं और वेणुगोपाल की तरह उन्हें भी पिछले साल एक्सटेंशन दिया गया था। ठीक है, तो तुषार मेहता भी एक साल के एक्सटेंशन पर वर्तमान में जो है भारत के सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया हैं। क्या योग्यता चाहिए? सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया की नियुक्ति भी राष्ट्रपति ही करते हैं। ठीक है, वैसे ही जैसे महान्यायवादी की योग्यता का पैमाना भी वही है जो attorney general के लिए है, यानी उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने की योग्यता इन्हें भी रखनी होगी। क्या है सॉलिसिटर जनरल का काम? सॉलिसिटर जनरल सुप्रीम कोर्ट या किसी भी हाई कोर्ट में भारत सरकार की तरफ से पेश हो सकते हैं। अगर राष्ट्रपति की तरफ से सुप्रीम कोर्ट में कोई संदर्भ उठता है तो संविधान के अनुच्छेद 143 के तहत, ठीक है, 143 जो राष्ट्रपति को जो है उच्चतम न्यायालय से परामर्श का अधिकार भी देता है, तहत attorney general और सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया दोनों में से कोई भी सरकार का प्रतिनिधित्व कर सकता है। तो अगर उच्चतम न्यायालय में कोई भी मसला जो है राष्ट्रपति की तरफ से उठाया जाता है तो उसमें जो है भारत सरकार के प्रतिनिधि के तौर पर भारत का महान्यायवादी या भारत का महाधिवक्ता दोनों में से कोई भी एक हो सकता है। ठीक है, आइए देखें महान्यायवादी और महाधिवक्ता दोनों एक दूसरे के कार्यों से जुड़े हुए हैं। महाधिवक्ता महान्यायवादी के कार्यों में सहायता और सलाह देने के लिए, फिर भी दोनों में कुछ डिफरेंसेस है और ये डिफरेंसेस क्या है हम जानें। देखिए, कार्यों की दृष्टि से देखें तो attorney general और सॉलिसिटर जनरल में कोई अंतर नहीं है। attorney general का पद लेकिन संवैधानिक है और भारतीय संविधान के आर्टिकल 76(1) में ये बात स्पष्ट की गई है कि भारत का एक महान्यायवादी होगा। तो जिसके पद का वर्णन संविधान में हो उसे हम संवैधानिक पदाधिकारी कह सकते हैं। लेकिन सॉलिसिटर जनरल और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल के पद महज वैधानिक है। वैधानिक मतलब इनका निर्माण, इनके पद का सृजन विधि बनाकर जो है सरकार द्वारा, संसद द्वारा किए जाते हैं और वो पद कहलाते हैं वैधानिक। तो एक जो महत्वपूर्ण अंतर है वो ये है कि जहां महान्यायवादी जो है का पद संवैधानिक है, वहीं सॉलिसिटर जनरल और एडिशनल सॉलिसिटर जनरल का पद महज वैधानिक है। attorney general और सॉलिसिटर जनरल दोनों की निजी प्रैक्टिस पर रोक होती है। इसके अलावा वह सरकार या सरकारी उपक्रमों के खिलाफ किसी को सलाह भी नहीं दे सकते। जब सरकार के सर्वप्रथम विधि अधिकारी हैं और उनके पद उनके पक्ष के को रखने के लिए प्रतिनिधि के तौर पर इनकी मौजूदगी हो, ऐसे में ये बात तो पहले से ही स्पष्ट है कि वो किसी भी सरकारी उपक्रम या सरकार के खिलाफ सलाह देने के लिए जो है योग्य नहीं है, सलाह नहीं दे सकते। इस बात की बाध्यता इन पर आरोपित की गई है। attorney general और सॉलिसिटर जनरल इसके साथ ही अपनी निजी प्रैक्टिस भी नहीं कर सकते। ठीक है, तो इस तरीके से महान्यायवादी और महाधिवक्ता हम देख चुके हैं। जाते जाते आज की क्लास को ओवर करते करते टॉपिक को कंक्लूड करने से पहले हम एक नजर में फिर से महान्यायवादी को देखने का प्रयास करेंगे, attorney general of India को। देखिए, संघीय कार्यपालिका यानी राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और मंत्रिपरिषद तथा भारत के महान्यायवादी से मिलकर बनती है, यानी महान्यायवादी से मिलकर बनती है भारत की केंद्रीय कार्यपालिका। ठीक है, कार्यपालिका हमने जाना था कि कार्यपालिका दो तरह की होती है, एग्जीक्यूटिव दो तरह की, एक जिसे हम कहते हैं राजनैतिक कार्यपालिका और दूसरा जिसे हम कहते हैं प्रशासनिक कार्यपालिका। जहां राजनीतिक कार्यपालिका का मतलब क्या है पहले तो ये समझ लिया जाए। कार्यपालिका कार्यों का निर्धारण करने कराने वाली इकाई, that call कार्यपालिका। कार्यों का निर्धारण ऑब्लिक संपादन करने वाली इकाई, that call कार्यपालिका। और इस तरीके से कार्यपालिका दो तरह की, एक राजनैतिक कार्यपालिका जो कार्यों के निर्धारण के लिए उत्तरदायी होती है, कार्यों के निर्धारण के लिए उत्तरदायी, और दूसरी है प्रशासनिक कार्यपालिका जो कार्यों के संपादन के लिए उत्तरदायी होती है, कार्यों के संपादन के लिए। राजनैतिक कार्यपालिका के तहत आती है मंत्रिपरिषद। क्या आएगा? मंत्रिपरिषद, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। मंत्रिपरिषद भाई मतलब एक बड़ा गोला जिसमें कैबिनेट मंत्री भी हैं, यानी सबसे प्रमुख मंत्री, महत्वपूर्ण पदों पर बैठे मंत्री, जिसमें राज्य मंत्री भी हैं और राज्य मंत्री में राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार खुद ब खुद आ जाएगा, और जिसमें राज्य मंत्रियों की सहायता के लिए उपमंत्री भी हैं। ठीक है, तो ये सारे मंत्रिपरिषद जो है वो राजनीतिक कार्यपालिका का पार्ट है। और प्रशासनिक कार्यपालिका के अंतर्गत आएंगे प्रशासनिक अधिकारी जो कार्यों के संपादन के लिए उत्तरदायी होते हैं। ठीक है, लेकिन यहां जब हम कह रहे हैं कि भारत में कार्यपालिका का अंग कौन है, भारत का महान्यायवादी, तो यहां राजनीतिक कार्यपालिका विशेष तौर पर आ जाएगी। तो संघीय कार्यपालिका का पार्ट है भारत का महान्यायवादी, ये बात स्पष्टता जान ले। यानी राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्रिपरिषद तथा भारत के महान्यायवादी से मिलकर बनेगी केंद्रीय कार्यपालिका। इस प्रकार भारत का महान्यायवादी संघीय कार्यपालिका का महत्वपूर्ण अंग होता है।
संविधान का अनुच्छेद 76(1) कहता है कि राष्ट्रपति उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश होने योग्य किसी व्यक्ति को भारत का महान्यायवादी नियुक्त करता है। वह भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार तथा उच्चतम न्यायालय में भारत सरकार का प्रमुख वकील होता है। ठीक है, तो अनुच्छेद 76(1) में बात स्पष्ट कर दी गई कि राष्ट्रपति द्वारा उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त होने की योग्यता रखने वाले किसी व्यक्ति को भारत का महान्यायवादी नियुक्त किया जा सकता है, जो कि भारत सरकार का प्रमुख विधिक अधिकारी होगा, मुख्य कानूनी सलाहकार होगा तथा उच्च न्यायालय में भारत सरकार का पक्ष रखने वाला प्रमुख वकील होगा। महान्यायवादी भारत सरकार को वित्त संबंधी विषयों पर सलाह देने के लिए नियुक्त किया जाता है। उसे विधि संबंधी अन्य कर्तव्यों का पालन भी करना पड़ता है जिन्हें राष्ट्रपति समय समय पर निर्देशित करे। हम कंक्लूड कर रहे हैं टॉपिक को, यानी इस टॉपिक को कंक्लूड करने के क्रम में एक बार हम सरसरी नजर से टॉप एंगल से फिर से महान्यायवादी से रिलेटेड इंफॉर्मेशन हासिल कर रहे हैं, जिसमें हमने जाना कि महान्यायवादी वित्त संबंधी विषयों पर सलाह देने के लिए नियुक्त होगा तथा अन्य विधिक स्वरूप के कर्तव्यों के पालन के लिए बाध्य होगा जो राष्ट्रपति उसे निर्देशित करे। महान्यायवादी को अपने कर्तव्यों के पालन में भारत के राज्य क्षेत्र में सभी न्यायालयों में सुनवाई का अधिकार होता है। संविधान में महान्यायवादी की पद सीमा एवं हटाने की प्रक्रिया वर्णित नहीं है। वह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करता है और राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित पारिश्रमिक प्राप्त करता है। ठीक है, तो संविधान इस विषय पर पूरी तरह मौन है। जैसे आप भी अपने वकील का चुनाव करते हैं तो उसे ये नहीं कहते कि भाई 5 साल के लिए तुमको वकील बना दिया, जी नहीं, जब भी आप समझे उसे हटा सकते हैं। लेकिन संविधान उसकी पद सीमा और हटाने की प्रक्रिया को लेकर मौन है, यानी किस तरीके से उसे उसके पद से हटाया जा सकता है ये भी संसद विधि बनाकर तय करेगी और उसकी पद सीमा के संदर्भ में भी अधिकार जो है संसद को दिया गया है। कुल मिलाकर चूंकि वो अपना पद राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत यानी उसकी कृपा से धारण कर रहा है, ऐसी स्थिति में राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित पारिश्रमिक प्राप्त करेगा और राष्ट्रपति उसे उसके पद से हटा भी सकता है। ठीक है, महान्यायवादी को संसद की सभी प्रक्रियाओं में बोलने और भागीदारी करने का अधिकार है, लेकिन वह किसी भी संसदीय प्रक्रिया में वोट नहीं कर सकता, यानी मतदान का अधिकार नहीं है। वह संसद का सदस्य नहीं होता, परंतु उसे भी वह विशेषाधिकार और रियायतें प्राप्त होती हैं जो एक संसद के सदस्य को प्राप्त हों। ठीक है, तो अभी हमने जाना कि वो संसद के किसी भी सदन में कार्यवाही में भाग ले सकता है, विचार अभिव्यक्त कर सकता है, लेकिन मतदान नहीं, क्योंकि वो संसद के उस सदन का सदस्य नहीं, इसलिए मतदान नहीं करेगा। लेकिन वह संसद का सदस्य न होते हुए भी संसद के सदस्यों को मिलने वाले विशेषाधिकारों और उन्मुक्तियों को प्राप्त करता है और इस तरीके से उन सारी सुविधाओं को एंजॉय करता है। ठीक है, इस प्रकार महान्यायवादी संघीय कार्यपालिका का एक अभिन्न अंग है, लेकिन भारत में सरकार बदल जाने पर या अन्य किसी कारण से सरकार के अस्तित्व में न रहने पर महान्यायवादी द्वारा त्यागपत्र देने की परंपरा पाई जाती है। तो परंपरा अनुसार सरकार के सत्ता में न रहने पर महान्यायवादी भी अपने पद से त्यागपत्र दे देता है। ठीक है, तो ये था आज का topic attorney general of India, Bharat का महान्यायवादी, साथ ही सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया और additional solicitor general of India के बारे में भी हमने जानकारी हासिल की।
जुड़े रहिए, बने रहिए हमारे साथ अपने सपनों के सफर को अंजाम तक पहुंचाने के लिए। अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर अगर आपने जुड़ने का फैसला कर ही लिया है तो ये हमारा वादा है कि आपके सफलता की राह में हम आपके लिए एक कारगर प्रयास हर दिन हर क्षण करते रहेंगे। This is your Unacademy. Subscribe now. Thank you so much. All the best.